हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं rikky और हमारे YouTube channel Nirmala nirwan classes में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो physics चल रहा था और physics में हम लोग न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन देख रहे थे। उसमें प्रथम नियम को हम लोगों ने देख चुका था और आज जो है सेकेंड लॉ की बारी है, न्यूटन के द्वितीय नियम की बारी है। आइए देखते हैं क्या है। पहला, न्यूटन का द्वितीय गति नियम, Newton's second law of motion, Newton's second law of motion है ना, न्यूटन का द्वितीय गति नियम। आइए गाइस देखते हैं क्या कहता है। किसी वस्तु के संवेग में, संवेग होता है ना, हम लोग पढ़े थे पी बराबर एम भी है ना, पी बराबर मास इंटू वेलोसिटी। किसी वस्तु में संवेग, किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर उस वस्तु पर आरोपित बल के, उस वस्तु पर आरोपित बल के समानुपाती होता है। बस यही है। हम लोग बचपन से देखते हैं न्यूटन्स का first law, law of inertia जो है कि कोई भी वस्तु जड़त्व में, जड़त्व की अवस्था को बनाए रखना पसंद करती है। यदि वह गति में है तो गति में रहना पसंद करती है और अगर यदि वह विरामावस्था में है तो विराम की अवस्था को पसंद करती है। आसान था। Newton's third law of motion भी आसान है, एक्शन रिएक्शन लॉ, हर क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है, यह भी हम लोग जानते हैं। लेकिन सेकेंड लॉ हम लोग बार बार भूलते थे और आइए सेकेंड लॉ को आज यहीं पर एंड कर देते हैं ताकि इसके बाद आज के बाद जीवन में कभी सेकेंड लॉ मिस ही नहीं हो, इसको याद ही कर लेते हैं, है ना। न्यूटन का दूसरा नियम क्या कर रहा है, किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर उस वस्तु पर आरोपित बल के समानुपाती होता है। किसी वस्तु में, है ना, किसी वस्तु में आरोपित संवेग की दर, किसी वस्तु में सम, किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर, किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन, कोई वस्तु है उसके संवेग में परिवर्तन की दर, है ना, उस वस्तु पर आरोपित बल के समानुपाती होता है। अर्थात बल को बढ़ाएंगे तो उसका संवेग बढ़ेगा। अगर मान लीजिए ये एक पेन है, इस पर हम अपना बल बढ़ाते जाएं, इसका संवेग बढ़ता जाएगा। जिस तरह, जिस प्रकार, जिस, जितना जितने न्यूटन से बल लगाएंगे उतना ही न्यूटन से यह विस्थापित होगी, उसका संवेग बदलता जाएगा। तो वही कह रहा है कि किसी वस्तु में सम, किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर उस वस्तु पर आरोपित बल के समानुपाती होता है। अर्थात वस्तु के वस्तु पर जितना ज्यादा बल लगाएंगे उतना ही ज्यादा वह क्या होगा, उसमें संवेग ज्यादा होगा। तो वही कह रहा है कि वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर, वस्तु के संवेग में जो परिवर्तन होगा, rate of change in momentum, है ना, किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर उस वस्तु पर आरोपित बल के समानुपाती होता है। ठीक है, दूसरा देखिए क्या कर रहा है, तथा इसके बाद है तथा संवेग परिवर्तन बल की दिशा में होता है। संवेग परिवर्तन जो होता है वह कहाँ होता है, बल की दिशा में। स्वाभाविक बात है, अगर हम बल इस दिशा में लगा रहे हैं तो संवेग अपोजिट थोड़ा ही होगा, जिस दिशा में बल लगा रहे हैं उसी दिशा में उसका संवेग होगा। तो बस यही था, किसी वस्तु में संवेग परिवर्तन की दर उस वस्तु पर आरोपित बल के समानुपाती होता है। हमको तो याद हो गया, किसी वस्तु पर, किसी वस्तु में आरोपित संवेग का जो दर होता है वह उस वस्तु पर आरोपित बल के समानुपाती होता है। तो वही कह रहा है कि अगर यदि और बल का जो दिशा होगा वह वस्तु पर आरोपित बल के समानुपाती होगा और जो संवेग की दिशा होगी वह बल की दिशा में होगी। चलिए ये तो हो गया कि न्यूटन का द्वितीय नियम क्या कहता है। आगे देखते हैं, तथा संवेग परिवर्तन बल की दिशा में हो, होता है, यह तो हो गया। अब आगे देखते हैं, अब यदि आरोपित बल F है, किसी किसी पिंड पर अगर हम F बल लगा रहे हैं, अब यदि आरोपित बल F बल की दिशा में उत्पन्न त्वरण, बल की दिशा में उत्पन्न त्वरण क्या है, A है, है ना, बल पर यदि आरोपित बल F है, बल की दिशा में उत्पन्न त्वरण A है एवं वस्तु का द्रव्यमान m है, वस्तु का मास कितना दिया हुआ है, m है, तो न्यूटन के दूसरे गति नियम से F बराबर ma है ना, force बराबर मास इंटू acceleration, ये तो हम लोग पढ़ चुके हैं कि तो F बराबर ma, अर्थात न्यूटन के दूसरे गति नियम से बल का व्यंजक प्राप्त होता है, बल का व्यंजक प्राप्त होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, ये एग्जाम में पूछा गया है कि प्रथम नियम से बल का परिभाषा मिलता है और न्यूटन के दूसरे नियम से बल का व्यंजक मिलता है, तो यह दोनों चीज याद रखना है, इसलिए हमने इसको बहुत देखिए, अर्थात न्यूटन के दूसरे गति के नियम से बल का व्यंजक प्राप्त होता है। बल का व्यंजक F बराबर जो ma है, यह हमको न्यूटन के सेकेंड लॉ से मिलता है। F बराबर ma न्यूटन के सेकेंड लॉ से मिलता है। और F बराबर ma क्या कहता है, किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर उस वस्तु पर आरोपित बल के समानुपाती होता है, यह हमेशा याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यह भी हो गया। आगे देखते हैं, न्यूटन गति, न्यूटन गति का प्रथम नियम दूसरे गति, दूसरे गति नियम का एक अंग है। न्यूटन गति का जो प्रथम नियम है, जो फर्स्ट लॉ है, लॉ ऑफ इनर्शिया है ना, लॉ ऑफ इनर्शिया, तो वह क्या कह रहा है कि न्यूटन गति का प्रथम नियम है वह दूसरे गति नियम का ही एक अंग है। ठीक है, अब देखिए आगे बढ़ते हैं। कभी कभी आपको जो है इसको फंसाने का प्रयास करता है कि दू, दूसरा अंग है प्रथम का या प्रथम अंग है दूसरा का, तो आपको याद रखिएगा जो फर्स्ट लॉ ऑफ न्यूटन है वह अंग है सेकेंड लॉ का। देखिए न्यूटन गति का प्रथम नियम जो है वह दूसरे गति नियम का अंग है, मतलब एफ बराबर एम ए का ही एक अंग है। आगे बढ़ते हैं, न्यूटन का तृतीय गति नियम है ना, third law of Newton's third law of motion. एक बात जान लीजिएगा, इसका जो न्यूटन का सेकेंड लॉ है इसमें कुछ है नहीं, F बराबर एम ए है, इसमें अगर कुछ है तो बस यही है, किसी वस्तु में है ना, किसी वस्तु के किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर उस वस्तु पर आरोपित बल के समानुपाती होता है, बस यही है और कहीं कुछ नहीं है, और F बराबर एम ए है। अब आगे न्यूटन का तृतीय गति नियम देखते हैं क्या है। प्रत्येक क्रिया प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सॉरी बहुत अच्छा नियम है कि क्या है, प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। जैसे अब इसका एग्जाम्पल दिया गया है, इसको हम लोग एक और से देख लेंगे। प्रत्येक दिशा है ना, प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। अगर हम किसी चीज पर बल लगा रहे हैं, हम इस बोर्ड पर बल, इस बल लगा रहे हैं, तो यह बोर्ड भी हम पर बल लगा रहा है और यह हमसे अपोजिट डायरेक्शन में, अगर हम इस तरफ से लगा रहे हैं तो वह हम पर उस तरफ से बल लगा रहा है। तो यही बात कर रहा है कि प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। अगर हम इसको जोर से इधर से मारें तो उधर से भी मेरे हाथ पर धक्का लगेगा, और हम अगर इस डायरेक्शन से मार रहे हैं तो उधर से हमको अपोजिट डायरेक्शन से चोट लगेगी। तो यही चीज कह रहा है, प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। आइए इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। बंदूक से गोली चलाने पर चलाने वाले को पीछे की ओर धक्का लगना, है ना, बंदूक से जब गोली चलाई जाती है तो जो चला रहा है गोली उसको क्या होता है, पीछे की ओर धक्का लगता है। दूसरा है नाव से किनारे पर, अच्छा इसको देख लेते हैं, बंदूक से गोली चलाने पर चलाने वाले को पीछे की ओर धक्का लगना। यहां देखिएगा इस हमने थोड़ा प्रयास किया है कि कुछ फिगर बना करके भी थोड़ा डील कर लें। अगर हम जितना सा हमको आ पाया है, हमको जितना सा पिक्चर आता है हमने बनाया है, देख लेते हैं क्या पहला क्वेश्चन।
है ना, बंदूक से गोली चलाने पर चलाने वाले को पीछे की ओर धक्का लगना। तो यहाँ देखिए, ये हमने बुल, ये बुलेट है, ये बुलेट है और ये गन है। अगर बंदूक से गोली चलाई जाती है तो इसमें एक्शन और रिएक्शन को ध्यान रखना है। force on bullet, यहां पर बुलेट पर जो आपकी गोली है, बुलेट पर बल लग रहा है, ये क्या होगा, यह एक्शन है, है ना। बुलेट का बाहर निकलना, इस यहां से इसके इस बंदूक से बाहर निकलना, यह क्या है, एक्शन है। और इसका अपोजिट रिएक्शन देखिए, force on गन, और बल पर जो बल लगती है रिएक्शन बल, ये क्या होता है, पीछे की ओर, गोली आगे की ओर धक्का, गोली आगे की ओर निकल जाती है और जो रिएक्शन है वो बंदूक थोड़ा पीछे की ओर धकेला जाता है। तो वही है force on bullet, जब हम एक्शन लगाते हैं तो इस प्रकार इधर इधर निकलता है, यह एक एक्शन लॉ है। और इसके अपोजिट ये जैसे ही निकलता है गन थोड़ी सी पीछे की ओर धक्का धक्का लग जाती है और ये रिएक्शन है, ये force on गन है, यह रिएक्शन बल है। force on bullet यह एक्शन है और बुलेट को निकलने के बाद जो जो गन को पीछे की ओर धकेलना, यह रिएक्शन है। तो एक्शन रिएक्शन लॉ दोनों है, है ना, प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत प्रतिक्रिया होती है। इधर बुलेट निकला और गन पीछे की ओर धकेला गया। तो यह एग्जाम्पल फर्स्ट था, बंदूक से गोली चलाने पर चलाने वाले को पीछे की ओर धक्का लगना। और एक गाइस एक फिगर यहां आपको दिख रहा होगा, है ना, ये एक्शन और एक्शन रिएक्शन लॉ को इसमें भी दिखाया गया है कि एक जो वुडन ब्लॉक है, एक लकड़ी का बक्सा है, है ना, वुडन ब्लॉक है, इसको रखा गया है। तो देखिए इसमें एक्शन और रिएक्शन जो लग रहा है, यह फर्श है, इस पर रखा गया है। तो force एक्सर्टेड, एक्सर्टेड मीन्स लगाया गया, force exerted by the ground on the block in the upward, यहां पर ग्राउंड के द्वारा जो इस बॉक्स पर बल लगाया गया ये अपवर्ड डायरेक्शन में है, है ना, डायरेक्शन W बराबर mg, है ना, W बराबर mg, मास इंटू ग्रेविटेशन, जो ए, जी का मान होता है 9.8, तो W बराबर mg लग गया ग्रेविटेशनल force. और यहां पर देखिए एक्शन में ये रिएक्शन था, पहले एक्शन देखना था हमको, एक्शन में क्या था, weight of the body, weight of the body acting, है ना, एक्टिंग डाउनवर्ड्स, W बराबर mg, ये डाउनवर्ड force लग रहा है mg और ये अपवर्ड लग रहा है रिएक्शन में mg। तो एक्शन और रिएक्शन प्रतिक्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। यह बॉक्स जो है इस पर बल लगा रहा है और यह फर्श भी बॉक्स पर अपवर्ड में, बॉक्स जो है इस फर्श पर डाउनवर्ड डायरेक्शन में mg लगा रहा है और यह फर्श जो है इस ब्लॉक पर अपवर्ड डायरेक्शन में mg लगा रहा है। तो यही चीज यहां दिखाया गया है एक्शन और रिएक्शन में कि ब्लॉक जब फर्श पर रखा गया है तो ब्लॉक, ये जो ब्लॉक है ये फर्श पर mg लगा रहा है जमीन की तरफ और यह जो फर्श है जमीन यह ऊपर की तरफ लगा रहा है। तो यही एक्शन और रिएक्शन लॉ दिखाया गया, प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत प्रतिक्रिया, विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। तो ये था। और सेकेंड एग्जाम्पल है है ना, नाव से किनारे पर कूदने पर नाव को पीछे की ओर हट जाना। नाव नाव से जब कूदते हैं किनारे की ओर तो वो क्या होता है, पीछे की ओर हट जाता है। यहाँ पे खैर हम पीछे की ओर नहीं दिखाएं कूदने वाला, यहाँ हम ये दिखाएं कि अगर ये आप मान लीजिए ये आपका पतवार है, आप नाव में ऐसे जब इसको पतवार को पानी में लगाते हैं तो ये आप एक्शन यहाँ से इस इस डायरेक्शन में कर रहे हैं और इसका रिएक्शन क्या होता है कि नाव थोड़ी सी आगे बढ़ जाती है, बल लगा रहा है इस तरफ, नाव हटता है उस तरफ। तो ये ये जो ऐसे करके ऐसे मान लीजिए ये पतवार है, इसको हम ऐसे लगाते हैं इस तरफ और नाव बढ़ती है इस तरफ। तो वही चीज दिखाया गया है एक्शन रिएक्शन लॉ कि एक्शन हम इधर लगाते हैं और रिएक्शन क्या होता है, नाव आगे की ओर बढ़ती है। तो यही है प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। हम इधर लगा रहे हैं बल और नाव किधर जा रही है, इस तरफ जा रही है। तो ये एक्शन है और इसका रिएक्शन क्या होता है, नाव एक एक पीछे की तरफ बढ़ जाती है। तो वही करा नाव से किनारे, ये कूदने वाला एग्जाम्पल है, लेकिन हमने पतवार लेकर के ये बनाया। आगे देखते हैं तीसरा, रॉकेट को उड़ाने में, रॉकेट को उड़ाने में भी जो न्यूटन का थर्ड लॉ है, एक्शन रिएक्शन लॉ काम करता है। आइए देखते हैं तीसरा एग्जांपल, रॉकेट प्रणोदन, है ना, रॉकेट को उड़ाने में। यह एक रॉकेट है गाइस, इसमें हम लोग हम लोग देखते हैं कि इस रॉकेट में क्या है, ये गैसेज है। जब ये इसमें जो प्रणोदक का काम करता है, जो बहुत सारे गैसेस मिला करके जो इसका प्रणोदन बनाते हैं, तो ये क्या होता है, ये जो गैस जब रॉकेट उड़ाई जाती है तो गैस जो पीछे की ओर निकलता है तो वह पीछे की ओर बल लगाता है और उसके विपरीत में जो बल लगती है रॉकेट ऊपर की तरफ बढ़ता है। देखिए यहां पर आपको दोनों दिखाया गया है। पहले एक्शन force देखते हैं ना, force ऑन गैसेज, है ना, force on gases, gas पर रॉकेट द्वारा लगाया गया बल। और देखिए इसका reaction force क्या है, force on rocket. ये ये जो अब जो यह जो गैस है, यह जो बाहर निकलने के क्रम में क्या होता है, रॉकेट पर बल लगती है और रॉकेट क्या होता है, ऊपर की तरफ उड़ जाता है। अगर मान लें कि यह एक रॉकेट है तो इससे जो गैस धधक कर निकलेगी बाहर, तो ये गैस निकलने के क्रम में क्या होता है, बाहर निकलने रिलीज होने के क्रम में क्या होता है, इस पर एक बल विपरीत प्रतिक्रिया करती है और रॉकेट ऊपर धीरे उड़ जाता है। तो वही चीज है कि आ, आप अगर बात करें, ये जो हम लोग रॉकेट यूज करते हैं जो, जो दिवाली में, इसमें भी इसमें भी यही चीज होता है, जब बारूद जल करके गैस पीछे की बहुत ज्यादा रिलीज करती है तो वो क्या होता है, आगे की ओर उड़ जाता है, मतलब उसका बल जो आगे की ओर जो प्रतिक्रिया बल लगती है, इसी कारण रॉकेट क्या होता है, उड़ जाता है। तो वही चीज यहाँ रॉकेट प्रणोदन में भी दिखाया गया है कि force on gases ये एक्शन है, ये गैस जो बाहर रिलीज कर रही थी ये गैस के ऊपर एक्शन वर्ड एक्शन force है, और force on rocket reaction, और रिएक्शन में क्या होता है, ये गैस भी जो है इस पर रॉकेट पर बल लगाती है और ये रॉकेट जमीन को छोड़ करके उड़ जाता है। आगे देखते हैं फोर्थ, जमीन पर चलने वाला आदमी। एक जमीन पर चलने वाला आदमी भी एक्शन रिएक्शन लॉ को फॉलो करता है। देखिए जमीन पर चलने वाला आदमी, आप जो यहाँ यह एक्शन वर्ड एक्शन देखिए कहाँ है, force on ground, यहां पर जो है force on ground, ground पर बल लग रहा है और उसके प्रतिक्रिया में क्या हो रहा है, force on foot, पैर पर बल लग रहा है, ये रिएक्शन बल है। हम जो चलते हैं ऐसे करके तो हम कहीं ना कहीं एक एक्शन, एक्शन जो हम force ग्राउंड पर लगाते हैं तो उसके बदले में ग्राउंड भी हम पर force लगाती है और वो अपोजिट डायरेक्शन में लगाती है, फिर हम चल पाते हैं। तो यही चीज़ क्या है, जमीन पर चलने वाला आदमी भी एक्शन रिएक्शन लॉ अर्थात न्यूटन का थर्ड लॉ काम करता है। और पांचवा देखिए एग्जाम्पल है आदमी का तैरते हुए आगे बढ़ना। आदमी जो तैरते हुए आगे बढ़ता है, मान लीजिए हम तैरते हैं और आगे बढ़ते हैं, तो यह भी एक एक्शन रिएक्शन लॉ को दिखाता है। आदमी का तैरता हुआ आगे बढ़ना, यह देखिए इसका हाथ है, यह एक्शन लगा रहा है, ये जो हाथ से आगे की ओर बल लगा रहा है और उससे, उससे क्या हो रहा है कि रिएक्शन में ये थोड़ा थोड़ा आगे हट रहा है। तो सब में ये जितना भी प्रतिक्रिया हो रहा है सब में विपरीत क्रिया के बराबर और विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया हो रहा है, प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया हो रहा है। तो यह जो, यह जो हाथ से तैर रहा है यह भी क्या है आपका एक्शन रिएक्शन लॉ का ही एग्जाम्पल है। तो यहाँ तक जो था न्यूटन का टीका थर्ड नियम, प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। यहाँ हम लोगों ने चार पांच एग्जाम्पल भी देखा और जैसा भी हुआ फिगर भी देखा। तो फिर गाइज मिलते हैं अगले दिन अगली वीडियो में। धन्यवाद।